नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स और इसके अलावा अन्य सर्विसेज के लिए भी एक लोकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है, या कहें कि हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है जो लोकली बना हो, जिसके ऊपर विचार भी चल रहा है। लेकिन बड़ी बात यह है कि India का जो Light Transport Aircraft है, जिसे आप Saras Mk2 के नाम से जानते हैं, अब यह 2024 के अंदर सामने आएगा। इसके Rollout को प्लान किया गया है 2024 के लिए। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Saras Mk2, जिसे आप India के Light Transport Aircraft के नाम से जानते हैं, जो 19 सीटर एयरक्राफ्ट है, Bengaluru based National Aerospace Laboratories ने यह फैसला किया है कि वह पहला एयरक्राफ्ट जल्द ही मैन्युफैक्चर करेगी और 2024 के अंदर इसे Rollout करने का प्लान है। और दोस्तों, CSIR NAL के द्वारा डेवलप किया गया Saras Mk2 सबसे पहले डेवलप किया जाएगा रीजनल एयर कनेक्टिविटी के लिए, जो उड़ान स्कीम के अंडर में आती है। और आपको बता दें कि Udan scheme government of India के द्वारा शुरू की गई थी, जिसके तहत प्लान है कि टू टायर और वन टायर सिटीज़ को आपस में कनेक्ट किया जाए और एक सस्ती एयरक्राफ्ट सर्विस लोगों को दी जाए, और इसी के लिए अब इस एयरक्राफ्ट को भी लाया जा रहा है। और आपको बता दें, इंडियन एयरफोर्स ने भी कमिट किया है कि वह 14 Saras Mk2 एयरक्राफ्ट को एक्वायर करेगी, स्पेशली ट्रूप ट्रांसपोर्ट के लिए और वीआईपी ट्रांसपोर्ट के लिए। और इसके अलावा एक एयर एम्बुलेंस ऑपरेटर का भी प्लान है कि वह ऐसे दो Saras Mk2 को एक्वायर करेगा स्पेशली एयर एम्बुलेंस सर्विस के लिए, और इसके अंदर इस एयरक्राफ्ट का कॉन्फ़िगरेशन भी एम्बुलेंस के हिसाब से किया जाएगा। और दोस्तों, Saras Mk2 को स्पेशली डिज़ाइन किया गया है उन ऑपरेशंस के लिए जो शॉर्ट रनवे से भी अंजाम दिए जा सकते हैं। इसके अलावा इसे हॉट और हाई एयरफील्ड से स्पेशली एक सेमी प्रिपेयर्ड रनवे से भी ऑपरेट किया जा सकता है, और इसका इस्तेमाल टायर वन और टायर टू सिटी को कनेक्ट करने के लिए किया जाएगा। और इसके अलावा भी CSIR और NAL एयरलाइन ऑपरेटर्स के साथ भी बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि वे चाहते हैं कि कम से कम 140 एयरक्राफ्ट इंडियन मार्केट के अंदर आएं, क्योंकि इसके पोटेंशियल को कम से कम इतना आंक के देखा जा रहा है। ऐसे में दोस्तों बड़ी बात यह है कि ये लोकली बना है और इसका सिस्टम लोकल है। ऐसे में दोस्तों इसका स्कोप भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। धन्यवाद, जय हिंद।